राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपने वीडियो में बताने जा रही हूँ अहोई अष्टमी व्रत 2023 में कब रखा जाएगा। अहोई अष्टमी 2023 में कब है? बंधुओं, अहोई अष्टमी पर कुछ शुभ योग बन रहे हैं, ये भी मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूँ। बंधुओं, हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को अहोई अष्टमी या अहोई आठे के नाम से व्रत रखा जाता है। ये व्रत सभी माताएं अपने संतान के सुख समृद्धि के लिए रखती हैं, संतान की लंबी आयु के लिए रखती हैं। इस दिन व्रत करने की विधि बिल्कुल करवा चौथ जैसी है, लेकिन इस दिन चांद को अर्घ ना देकर तारों को अर्घ दिया जाता है। महिलाएं पूरे दिन अपने संतान की लंबी उम्र की कामना करते हुए व्रत रखती हैं और रात को तारों को अर्घ देकर व्रत का पारण करती हैं। बंधुओं, इस साल अहोई अष्टमी के दिन दो शुभ योग बन रहे हैं। इस साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि 5 नवंबर रविवार को है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान के लिए अहोई अष्टमी का व्रत रखेंगी। बंधुओं, अष्टमी तिथि की शुरुआत 4 नवंबर 2023 को रात बारह बजकर उनसठ मिनट पर होगी और इस तिथि का समापन 5 नवंबर 2023 को रात तीन बजकर अठारह मिनट पर होगा। ऐसे में 5 नवंबर को ही इस व्रत को किया जाएगा। बंधुओं, अहोई अष्टमी के दिन शुभ योग बन रहे हैं। अहोई अष्टमी के दिन व्रती महिलाओं के लिए अर्घ देकर व्रत खोलने के लिए तारों को देखने का समय पाँच बजकर अठवंजा मिनट से शुरू होगा। इस साल अहोई अष्टमी के दिन दो शुभ योग बन रहे हैं। पहला योग रवि पुष्य योग और दूसरा योग सर्वार्थ सिद्धि योग। इनमें किसी भी काम को करना बहुत शुभ माना जाता है। इसमें व्रत करने से मनुष्य को बहुत अधिक लाभ होगा। बंधुओं, इस व्रत की पूजा विधि क्या है? इस व्रत को करने से संतान की उम्र लंबी होती है।
और उसकी सफलता के रास्ते खुलते हैं। इस दिन माँ पार्वती, महादेव और पूरे शिव परिवार की पूजा की जाती है। इस दिन व्रत की कथा को सुनते समय अपने हाथों में सात अलग प्रकार के अनाज रखने चाहिए। भगवान को लगाए भोग को पूजा करने और अर्घ देने के बाद अपने बच्चे को पहले खिलाना चाहिए। बंधुओं, अहोई अष्टमी के दिन प्रातःकाल जैसे करवा चौथ के दिन खाना खाया जाता है या चाय दूध पिया जाता है, इसी तरह से अहोई अष्टमी के दिन भी प्रातःकाल जल्दी उठकर जो भी आप खाना चाहें खाएं और फिर थोड़ी देर सो जाएं और फिर स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लें। दोपहर में बारह बजे के बाद अहोई अष्टमी की कथा सुने। अहोई अष्टमी की कथा सुनने से पहले दीवार पर अहोई अष्टमी का चित्र बनाएं या फिर बाजार से ही अहोई अष्टमी का कैलेंडर ला कर रखें और फिर दो मिट्टी के झाकरे या फिर स्टील के कलश पानी से भरकर उस पर मोली लपेटें और रोली से दोनों कलशों पर साथियां लगाएं। फिर दोनों कलशों को ऊपर नीचे करके रख दें और ऊपर वाले कलश पर दो डली गुड़ की रखें, दक्षिणा रखें। अहोई अष्टमी के कैलेंडर पर दस रुपए का सिक्का लगाएं और उस पर रोली के छींटे दें। अब हाथ में गेहूं के दाने लेकर कथा श्रवण करें। कथा सुनने के बाद अपने आस पड़ोस में या फिर सासू माँ को बायना देकर आशीर्वाद लें। फिर शाम को तारों को अर्घ देकर भोजन ग्रहण करें। बंधुओं, ऐसा करने से संतान की प्राप्ति होती है और साथ ही संतान की लंबी आयु होती है। संतान को हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।